प्रचार में बढ़ रही है सम्विदन श्रीलता भाजपा करेकरजने कॉंगर्स दिता पर मार्पीट करने का लगा आरोब प्रचार में बढ़ रही है सम्विदन श्रीलता भाजपा करेकरजने का लगा आरोब लगाते हुए मामला दर्च चारधाम यात्रा पर गंगूत्री धाम करने पहुंची इटली अस्ट्रिलिया नेपाल से श्रधाल उत्राखन की दिव्यता भव्यता को लेकर उन्होंने मनुभव्यक्ष की तो ख़बर है चारधाम से जुरी चारधाम यात्रा पर गंगूत्री धाम पहुंची इटली अस्ट्रिया नेपाल से पहुंची कई सारे श्रधालो बतादे कि देव भव्यता को लेकर उन्होंने मनुभव्यक्ष की कहा इटली के एंड्रिया ने कहा कि जौरान वो 14 साल में तिसरी बार गंगूत्री धाम पहुंची है यहाँ जो कि अपे आपने मुझे यहाँ ते झाल में यहाँ ए जो रे कि यहाँ यहाँ ए झाल झाल अर्याषर आहा है विसको लिसके लिव जाहे नंगटरी में जे पिलुक्त लाफी । जाट लेए नहीं एकृटरी है यम कई अजुब्स्रावज और श्याषल मैंनेज़त वीडिवार दूसरी खबर है इलेक्सेंश जुड़ी बता दे कि दिल्ले में 25 में को होना है मत्दान और साथ सीटों पर होने वाले हैं मत्दान और मत्दान को लेकर पूरी तरह से राचनी तिक पाटिया तैयारियों पर है दिल्ली में चिनापरचार जोर पकरता नजर आ रहा है और मंगल राजस्तान के मंत्री राईजवर्धन सिंग राठोर भी नजर आए और दिगज नेताओं ने मोदी सरकार की सराहना की पिये मोदी की तमाम उपलब्धियों को जनता के बीच उन्होंने रखा और इस दौरान प्रत्याशी योगेंद्र चंदोलिया नदारत दिखाई दिए उत्तर पस्चीम दिल्ली जिला से भाज़पा प्रत्याशी है योगेंद्र चंदोलिया चुनावी जनसभा को संबोधित करने पहुंचे असम के मुख्य मंत्री मौजूद रहे राजस्तान सरकार में मंत्री राईजवर्धन सिंग राठोर बता दें के दिल्ली में 25 मैं को होना है मदान साथ सीटों पर मदान होना है और दिल्ली में चुनाव प्रचार जोर पकरता नजर आ रहा है राज़नीतिक पार्टिया जोरों शोरों से चुनावी प्रचार करते नजर आ रही है योगेंद्र चंदोलिया के लिए मांगा जा और चंदूलिया के समर्धन में उत्रे एसम के मुख्य मंतुरी डॉक्टर हिमन तूवी शुशर्मा साथ ही नजर आए राजस्तान के मंतुरी राई जेवर्धन सिंग राठोर। की भी सुरुवात कर दीजिए राजस्तान की धोलपूर से धोलपूर में किनर समाचने निकाली शोभा यात्रा सब्मिलन के दौरान शेहर में निकाली गई है शोभा यात्रा शोभा यात्रा में कई राजस्तान के किनर मौजूद रहे आप देख सकते हैं धोलपूर की ये हवर आपके लिए किनर समाचने यजमानों की खुशाली के लिए मांगी है दौा अखिल भर्के किनर सम्मिलन का तीसरा दिन और तीसरे दिन किनरों ने सच धच कर, श्रिंगार करके निकाली है शोभा यात्रा रोथों में बैट कर बेंट बाजों के साथ शोभा यात्रा निकाली है और शोभा यात्रा में कई राज्ज के किनर मुझूद रहे पता दे कि जोलपूर में 10-13 माई तक किनर सम्मिलन का आयोजन किया जा रहा है और आज आखरी दिन है सम्मिलन का इस तरह से नाचते गाते जूमते नजर आए किनर समाच और राजसान के ढोलपूर सनुरा गाउ के पास हुआ है बड़ा सरग हाथसा एक अनियंद रिट्रेक्टर टोली के पलटने से हुआ है बड़ा हाथसा बतादी की इस हाथसे में आज़ा दर्जन लोग घायल हुए है और घायलो को आस्पिताल भेजा गया है दोल पूर से नुरा गाउ के पास यह बड़ा सरग हाथसा हुआ है एक अनियंद रिट्रेक्टर टोली के पलटने से हुआ बड़ा हाथसा आजसे में आधा दर्जन लोग घायल हो गए हैं और इधर जनपद उत्तरकाशी के धराली में अस्तित भगवान कल्प के दार मंदीर के कपाट आज पूरी विधी विधान के साथ खोल दिये गए है पोरानिक मान्यता के अनुसार इस मंदीर के दर्शन मातर से ही चारो धामों का पुन्य प्राप्त होता है बतादे कि प्राचीन काल में शंकराचारिय के सनातन धर्म के पुनर उत्थान अभियान के तहत ही यहां भी मंदीर समू स्थापित के गए थे इस समू में 24 मंदीर थे लेकिन 19-वी सदी की शुरुवाती में श्रिकंट परवत्ते निकलने वाली खीर गंगा नदी में आई बार से कई मंदीर मलवे में दब गए सन 1816 की बाद करें तो गंगा भागी रती के उद्गन की खोच में निकली अंग्रेज यात्री जेम्स बिलियन फ्रेजन ने अपने वृतांट में धराली में मंदीरों में विश्राम करने का उलेक किया है इसके बाद सन 1879 में गोमुक तक पहुंचे अंग्रेज फोटोग्राफर वो खोच करता सेमुल ब्राउन ने धराली में तीन प्राचीन मंदीरों की फोटो भी कीची थी जो पुरा तत्व विभाग के पास सुरक्षे थे वर्ष 1945 में सानिय लोगों ने गंगा टट पर मंदीर का शिखर नजर आने पर जमीन से करीब 12 फिट नीचे फुदाए कर मंदीर के प्रवेश दुआर तक जाने का रास्ता बताया और इस मंदीर की पहली मंदीर तक पानी भरा हुआ है पर कहा जाता है कि इस मंदीर में तीन मंदीर पानी के अंदर है और कल्प केदार मंदीर का थ्विर शिखर शेली का मंदीर है इसका गर्व ग्रिया प्रवेश दुआर से करीब साथ मीटर नीचे है इसमें भगवान शिप की सफेद रंकिस्वर्टिक की मूथी रखी गई है और इधर हलदवानी में शराब महंगी बेची जाने पर निर्देश जारी किये गया है कई शेत्र में नए वित्य वर्ष के बाद बढ़ाए गया है शराब के दाम और बरते दामों से ओवर रेटिंग का खेल जारी है हलदवानी में मामले में कई बार शिकायत भी की गई है नहीं लगी है ओवर रेटिंग पर लगाब और कई जगा जिला प्रसाशन द्वारा की जा रही है जापे मारी आपकर विभाग की तरब से दिया गया है जोरान हिर्देश नए रेट लिस्ट को चोस्पा किया जाए कई जगा रेट लिस्ट नहीं लगाय जा रहे है शिकायत आने पर होगी तुरेंट कारवाई और प्रसाशन ने दिया है आसुआशन दुकानों में लगे CCTV जान्ट भी क पर लगाम कई जगा जिला प्रसाशन द्वारा की जा रही है शापे बारे कुछ जो पुराना स्टॉक है जोगी उस पर पुराने रिविट प्रिंटर है इसको लेकर भी लोगों में संकाय पैदा हो रही है उसी को देखते वे डिस्टिक एफसाइड और दूसी तरब श्री नगर में पतंजली की तरफ से हुआ है महिला महा सम्मिलन घर घर तक योग पहुचने के लिए सम्मिलन का आज आयोजन किया गया है सम्मिलन में पहुची है महिलाओ को किया गया है सभी महिलाओ को प्रिरित किया गया है गरवाल में पतंजली वीशु विद्याले की तरफ से हुआ है सम्मिलन का आयोजन घर घर तक योग पहुचारी के लिए सम्मिलन का आयोजन किया गया है और संबेलन में पहुंची है महिलाओ को सभी महिलाओ को प्रेरित किया गया है गर्वाल में पतेंजली विश्व विद्याले की तरब से महा संबेलन का आयोजन किया गया है बता देश दोरान यो गुरु रामदीव ने वर्चुली माध्यम से महिलाओ क को संबोधित किया है तो उनको गुरुदेव का आशिरवाद दिल्वाना मैं अपनी तरब से भी उनके दर्शन करने आई हूं उनको प्रणाम करने आई हूं क्योंकि आज के जमाने में निस्वार्थ सेवा कोन करता है और इस सेवा को हम सब बहने मिल करके और भी आगे बढ़ वरिष्ट भाजपा नेता जगतिश अगरवाल ने ठोकी है दावेदारी निकाई चुनाफ की सरगर्मिया हुई है तेज वरिष्ट नेता जगतिश धनकर ने कहा अगरवाल ने जगतिश अगरवाल ने ये कहा है और साथ ही ये भी कहा अगरवाल ने दावेदारी पेश की पाती उन पर भरोसा जताता है तो निराश नहीं करेंगे अगरिवाल ने ये भी कहा विकास कारे के क्रम में कई मुदों पर चर्चा की गई मोका मिलता है तो वो अस्पताल का उच्ची करन करवाएंगे साथी बस्टॉप की भी व्यवस्ताओं को करेंगे ताकि यात्यों को को इस दोरान उन्होंने कई सारे वादे किये है और इस दोरान उन्होंने कई सारे वादे करते हुए कहा कि वरिष्ट वाजपा नेता जगदिश अगरिवाल ने दावेदारी ठोकी है पार्टी उन पर अगर भरोसा जताता है तो वो पार्टी को निराश नहीं करेंगे कहा ता मालने स्टी रहती है और अगर पार्टी हम पर विस्वास करके हमको ठिकर देती है तो हम गर्मियों के अंदर बहुत परिषान रहते हैं और दूसरा यहार बस इस डविज नहीं है जिससे कि जो है लोगों को काफी पलिसानिया है CCTV कैमरे भी लगे होने चाहिए और राज़धानी दिल्ली की बात करें तो 25 में को दिल्ली में होगा छटे चरन का मतान चुनाप प्रचार जोरो शोरो पर है दिल्ली में और सभी राज़नीतिक प्रत्याशी पूरी ताकत जोक रहे है इस दोरान बतादे कि साथ सीटों में से सबसे होट सीट है उत्तर पूर्वी दिल्ली जी भाज़धा प्रत्याशी मनोज तिवारी और दूसरी तरफ कॉंग्रेस प्रत्याशी कनहया कुमार की चुनावी लराई कनहया कुमार ने मंदिर में पूजार चुनावी की इस दोरान बता दे कि चुनावी प्रचार करने में व्यस्त है कॉंग्रेस प्रत्याशी कनहया कुमार तो दूसरी तरफ भाज़पा भी लगातार चुनावी प्रचार करने में व्यस्त है 25 मैं को दिल्ली में होगा छटे चरन का मता जुना प्रचार जोरो शोरो पर है और सभी राजनीतिक पाथिया पूरी ताकर जोग रही है पूर्वी दिल्ली की जनता को जवाब देना चाहिए और उत्तर पूर्वी दिल्ली की जनता को उनको जवाब देना चाहिए कि आप ने जो ठगने का काम किया है उसका उसका जो है उत्तर आपको देना परेगा उसकी जिन्मेवारी लेनी परेगी समय है छोटे से ब्रेक का एसके राइ ने दीहस बात की जानकारी, नहीं होगी यात्रियों को कोई पेचल की संबंधी से कोई समस्या, यात्रियों को कोई उसुविधा ना हो, उन्होंने साथ ये भी कहा कि जल संस्तान की और से किया गया है पुख्ता इंतिजाम, जनपर श्रीनगर के साथ पूरी अधर पॉस्टिम दिली पुलिस की AATS की टीम की बरी सफलता टीम ने दो सक्रिय बदमाशों को गृपतार किया है बदमाशों से एक चोरी की गई मोटर साइकल भी जप्ट की है पुलिस ने और आठ चोरी के मोबाइल फोन भी बरामत किये है पुलिस ने इनके गिरफतारी से किया है बरा दवा कि एक दरजन के करीब मामलों को सुलजाने का दवा पुलिस ने किया है पस्चिम दिली पुलिस की AATS टीम की बड़ी सफलता टीम रेदो सक्रिय बदमाशों को गुरुफतार किया है और उत्तरखाशी के यमुनोत्री धांप शमता के अनुसार पर याप्त श्रधालू यात्रा के लिए पहुंच चुके है और अब और अधिक श्रधालू को भेजना जोखिम भरा होगा जिला प्रसाशन ने सभी श्रुधालू से अपील की कि जो भी श्रुधालू आज यमनोत्रि यात्रा पर आने जा रहे है उनसे विनम्र अपील की गई है कि आज यमनोत्रि-जी की यात्रा सगित कर दी जाये झाल झाल और अग्रीन दमानत पर छूटे दिली के मुख्य मुंत्री का आवास विभिन कार्णों से चर्चा में रहता ही है और इस तरह से अगर किसी महिला के साथ वहाँ उनके कहने पर उनके पिश्चार के बारे में सोचती है खिसानों के हितों के लिए भेकार्य करती है मोधी सरकार कहा है ओपी धन्खर ने पिले में चटे चरण के मद्दान के लिए राजनीतिक पाटिया तैयारियों पर है बाजपा के दिलनी प्रदेश प्रभारी ओपी धनकर रोहिनी पहुंचे और उन्होंने जाट समाज का वोट मांगा है सभी से प्रधानमंत्री के समर्थन में वोट देने के लिए उन्होंने अपील की है जाट समाज चंदोलिया जी के साथ में पूर्ण रूप से कंदे से कंदा मिला कर खड़ा हुआ है रोनी का जाट समाज शिक्षित है जागरूप है और उत्तरप्रदेश के अमेढ़ी चुनाब प्रचौर में अबबर रही है सम्वेदन शिल्ता भाजपा कार्यकरताओं ने कॉंग्रेस नेता पर मार्पीट करने का अरोप लगाया है बतादे पूर्व MLC दीपक सिंग पर मारपीत करने का आरोप है बाजपा कारिय करता ने दी है तहरीर वाले सुल्तान थाले में मुकदमा हुआ है पंजीकृट कॉंग्रेस के पूर्व MLC दीपक सिंग पर मुकदमा दर्च किया गया है साथ ही भारत कुमार सिंग प्रधनाचारिय के खिलाब भी मुकदमा दर्च किया गया है तीन सो तेस, तीन सो पचेस, तीन सो बावन और तीन सो साथ जैसी गंभीर धराव में मुकदमा दर्च किया गय ने उनको हराने का मन बना लिया है वो बखला यही और प्रशाशन के लिए अधर हज़वानी लाइन पर संजे नगर वासियों ने SDM को स्थोपा है ग्यापन कार्यकरताओं ने SDM प्रस्ताशक नगर पंचायत लालकुआ से मुलाकात की और मुलाकात कर लाइन पर संजे नगर शेत्र को नगर पंचायत में शामिल करने की भी मांगी है नगर पंचायत की सुविधाय मुहया कराने की भी मांगी गई है 1975 में जारी हुआ था जिसका पालन कराए जाने के लिए आज यहां पर एक ग्यापन दिया गया है हम लोग इसलिए आये कि हमारा जो लाइन पास अंजने नगर लालकुआ में एक बस्ती है वो नगर पंचाय सीमा से जानबूज करके बाहर की गई है और वारा नसी में ग्रीह मंत्री का दो दिवसिय दोरा हुआ हत्म ग्रीह मंत्री ने गंगा आर्ती और द्रोन शो का अवलोकन किया है वारा नसी के प्रशिद दशा स्वामी घात पर उन्होंने उत्तर प्रदेश के ग्रीह मंत्री के साथ नजर आए और साथ ही उनके साथ थे मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाद और कल साइन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के साथ वो नजर आए और अब तक लिए इतना ही धन्यवाद